Hello guys, welcome back to my another video. आज की इस वीडियो में हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जिसके बारे में आप कई लोग जानते भी होंगे। b pharm क्या है, क्या हमें kyo nhi kerna chaiye b pharm, ये एक नया टॉपिक ऐड करा है हमने, क्यों b pharm नहीं करना चाहिए, तो डिटेल में डिस्कस करेंगे इन दिस वीडियो में। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो b pharm क्या है, इसके बारे में सबसे पहले बात करते हैं हम। b pharm क्या है, सेकंड टॉपिक हमारा रहेगा b pharm क्यों ना करें, क्यों हमें b pharm नहीं करना चाहिए, मेडिकल शॉप क्या पढ़ाई देती है, b pharm की डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बात करते हैं पहले हमारे जो कि b pharm क्या है। b pharm एक बैचलर ऑफ pharmacy यानी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है, जिसमें आपको डिग्री मिलती है। अगर ज-, जब आपका बैचलर डिग्री pharmacy में कंप्लीट हो जाता है तो आपको एक ग्रेजुएशन स्टूडेंट कहलाओगे, आपका, आपका ग्रेजुएशन भी पूरा कंप्लीट हो जाएगा और बैचलर डिग्री भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी। ये चार साल का टोटल कोर्स होता है, जिसमें छः महीने की लास्ट में इंटर्नशिप होती है। आप ये b pharm course D pharm के बाद भी कर सकते हो। अगर आप डी फार्म के बाद करोगे तो ये तो तीन साल का कोर्स हो जाता है। आप लिटरल एंट्री भी, एंट्री भी ले सकते हो डी फार्म के बाद में बैचलर ऑफ pharmacy में। आप, आपके लिए अगर b pharm करना चाहते हो तो भी अच्छा है, अगर डी फार्म के बाद भी करोगे तो आपका तीन साल होंगे। अगर सीधे डायरेक्ट आप ट्वेल्थ के बाद b pharm करते हो तो टोटल आपका ये चार साल का ये कोर्स आपका रहता है। प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब दोनों मिल जाती है। अगर आप b pharm करने के बाद में फ्रेश और हो तो आपको प्राइवेट जॉब भी मिल जाती है एंड गवर्नमेंट जॉब भी, दोनों, दोनों जॉब आप, आपको मिल जाती है। आगे बात करते हैं जो हमें क्यों b pharm नहीं करना चाहिए। कई क्राइटेरिया ऐसे हैं कि हमें b pharm नहीं करना चाहिए। अगर कोई हमें कहता है कि आप b pharm करके इतने पैसे कमाओगे, इतने कमाओगे, तो ये सत्य नहीं है। अगर आप b pharm करने के बाद फ्रेशर हो तो आपको मीडियम ही सैलरी मिलती है। अगर आप कुछ मेडिकल शॉप करना चाहते हो b pharm अगर बाद में, अगर b pharm के बाद में अगर आप मेडिकल शॉप करना चाहते हो तो आप b pharm मत कीजिए। अगर b pharm करोगे तो आपके चार साल पूरे पूरे ख़राब होंगे। अगर चार साल, चार साल ख़राब नहीं करना है तो आप केवल डी फार्म करिए। अगर आपको मेडिकल शॉप खोलनी है, आपका टारगेट मेडिकल शॉप खोलने का है तो आप डी फार्म करिए। डी फार्म करने के बाद में आपको रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट भी कहलाओगे, आपके पास लाइसेंस भी आ जाएगा और लाइसेंस आपको, आपको मेडिकल शॉप दिलवा देगा। आप मेडिकल शॉप आराम से खोल सकते हो एंड इसमें चार साल भी ख़राब नहीं होंगे। टोटल दो साल का ये डी फार्म कोर्स है और इसमें इसकी पढ़ाई ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। एंड चार साल बाद में आप, चार साल बाद में आपको अगर मेडिकल शॉप करनी है तो चार साल भी ख़राब होंगे। एंड आपको जो पढ़ाई में जो बहुत ही इसकी डिफ़िकल्ट होती है थोड़ी पढ़ाई, तो आप उसमें थोड़ा उसमें आपको थोड़ी डिफ़िकल्टी हो सकती है। और अगर b pharm करते हो केवल मेडिकल शॉप के लिए तो आपके पैसे भी ख़राब होने के बहुत ज़्यादा, ज़्यादा चांस है, क्योंकि D pharm compare then B pharm के b pharm में ज़्यादा फीस होती है compare then D pharm. D pharm में थोड़ी कम फीस होती है। दो साल का ये कोर्स होता है, इसमें अच्छी फीस, अच्छी फीस के साथ आप अपना डी फार्म कर सकते हो एंड b pharm में आपकी थोड़ी ज़्यादा फीस लगती है।
तो अपने पैसे ख़राब होने से बचाइए। डी अगर b pharm मत कीजिए, मेडिकल शॉप के लिए केवल डी फार्म आप कर सकते हो। अगर b pharm की पढ़ाई के बारे में बात करते हैं, जो कि b pharm की पढ़ाई से सात से आठ सब्जेक्ट होते हैं, इसके अंदर हर साल आपको नौ या आठ सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना पड़ता है। सेमेस्टर वाइज यहाँ पर एग्ज़ाम चलती है, हर सेमेस्टर में चार या पाँच सब्जेक्ट होते हैं एंड साल में दो सेमेस्टर होते हैं जिसमें टोटल आपके नौ या दस सब्जेक्ट हो जाते हैं। बाकी अगर आप केवल मेडिकल के लिए शॉप के लिए पढ़ाई करना चाहते हैं या फिर अगर आप पढ़ाई में इतने अच्छे नहीं हैं तो कई स्टूडेंट होते हैं वो फेल भी हो जाते हैं, फिर बाद उनकी वो सॉल्व नहीं होती है, केटी सॉल्व नहीं होती है, तो फिर आगे जाके उनको बहुत तकलीफ पड़ती है और उन्हें लाइसेंस भी नहीं मिलता है। तो ये चार साल का, इसमें ये भी रिस्क रहता है, चार साल को कोर्स पाँच साल का नहीं हो जाए, पाँच साल का आप पाँच साल बर्बाद हो जाएंगे, पैसे भी वहाँ पर चले जाएंगे आपके। इसलिए अगर b pharm की पढ़ाई थोड़ी हार्ड है, अगर मेहनत करोगे तो आराम से क्लियर हो जाएगी, इतनी ज़्यादा भी हार्ड भी नहीं है। D pharm compare then D pharm की थोड़ी सरल है b pharm के कंपेयर देन b pharm में केवल आप डीप डीपली आप पढ़ते हो, डी फार्म में केवल आप ऊपर ऊपर से जो भी मेन जो क्राइटेरिया है वो सब पढ़ सकते हो एंड अच्छी अच्छी पढ़ाई करोगे तो आराम से पास हो जाओगे, उसमें कोई वो नहीं है। अगर b pharm करोगे तो आप अच्छी, अगर आप रेगुलर पढ़ाई करते हो, स्टार्टिंग से पढ़ाई आपको करनी पड़ेगी, अगर स्टार्टिंग से आप स्टार्टिंग से पढ़ाई करोगे तो आराम से पास हो सकते हो। एंड मेरा सुझाव तो ये है कि आप अगर मेडिकल शॉप के लिए b pharm करते हो तो ये गलत है, अगर आपको डी फार्म कर लेना चाहिए। अगर मेडिकल शॉप खोलनी है आपको लाइसेंस यूँ ही मिल जाएगा, आप डी फार्म करोगे आपको लाइसेंस मिल जाएगा, लाइसेंस से आप मेडिकल शॉप खोल सकते हो, आपके चार साल भी ख़राब नहीं होंगे, पैसे भी बच जाएंगे आपके, इसमें ये बेनिफिट रहेगा। तो आज की इस छोटी सी वीडियो में इतने ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो थैंक यू गाइस।